नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे upsc के एक नोटिस की। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों 20 मई को ये नोटिस जारी की गई है और इसमें यह बात कही गई है कि अभी एक मीटिंग होनी है 5 जून को upsc की और उसके बाद जो है नया परीक्षा कैलेंडर जारी किया जाएगा। तो अब हम बात करते हैं कि क्या इसका इफ़ेक्ट जो है EPFO की परीक्षा पे भी पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों EPFO की जो परीक्षा है वो भी upsc ही कंडक्ट करवाता है और हमारे चैनल पर ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने कि EPFO के लिए फॉर्म डाला है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों कि आपने इसके लिए आवेदन किया है। अब दोस्तों देखते हैं हम कि इसके लिए डेट क्या डिसाइड है। इसके लिए अभी 4 अक्टूबर डेट डिसाइड की गई है। अभी तो आप इसी के हिसाब से तैयारी कीजिए और जो पिक्चर क्लियर हो जाएगी वो 5 जून को हो जाएगी, क्या इसकी डेट आगे बढ़ेगी या फिर नहीं बढ़ेगी। अगर हम दोस्तों इसके सिलेबस की बात करें, दोस्तों upsc ऐसे बहुत कम एग्ज़ाम कराता है जिसमें एसे राइटिंग या फिर रिटन एग्ज़ाम ना हो। ये उन्हीं में से एक परीक्षा है दोस्तों EPFO की, इसमें आपका डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम नहीं होगा, ये ऑब्जेक्टिव टाइप होगी पूरी परीक्षा और साथ में दोस्तों आपका इंटरव्यू होगा। और इंटरव्यू में भी दोस्तों वेटेज कम कर दिया गया है इंटरव्यू का, यानी कि अगर आपका रिटर्न अच्छा हुआ है तो इसमें सिलेक्शन होने के जो आपके चांसेस हैं बहुत ज़्यादा प्रबल हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों। और ऐसे अभ्यर्थी जो कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी एक अच्छा मौका है, क्योंकि दोस्तों इसका जो सिलेबस है वो लगभग लगभग वैसा ही है। मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, इसके अंदर जीएस का पोर्शन ज़्यादा है, साथ में इंग्लिश भी आएगी और एक चीज़ और है लेबर लॉ, जिसके कारण जो है अभ्यर्थी घबरा रहे हैं। मगर दोस्तों उसका भी मैं तरीका आपको बताऊंगा। एक बार हम सिलेबस देख लेते हैं। जो जनरल इंग्लिश है दोस्तों वो आप अगर एसएससी वाली तैयार कर लेते हैं और जो हाई कोर्ट में जिस तरीके की इंग्लिश आती है उसी तरीके की आएगी, ज़्यादा टफ नहीं आने वाली। इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल ये हमने दोस्तों कराया भी है आपको और इसके प्रैक्टिस सेट और करवा दिए जाएंगे। करंट अफेयर और डेवलपमेंट इशू, साथ में दोस्तों इंडियन पॉलिटी और इकोनॉमी, ये तो आप नॉर्मली जीएस के लिए पढ़ते ही हैं। फिर दोस्तों बात है जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल और आपका है industrial relation and labour law. इसके कारण जो है काफ़ी अभ्यर्थी घबरा रहे हैं, मगर दोस्तों घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ऐसे ऐसे लोग जो कि इसमें एग्ज़ाम में सेलेक्ट हुए हैं उन्होंने भी ये कहा है कि ये जो लेबर लॉ वगैरह और ये अकाउंटिंग के हैं इनके प्रश्न आते तो हैं मगर इतने ज़्यादा नहीं आते हैं कि यही आपका मतलब सीट पक्की करें। तो यानी कि अगर बाकी जितने टॉपिक हैं, हिस्ट्री है, आपका पॉलिटी है, ये सब चीज़ें अगर आप अच्छी तरीके से तैयार कर लेते हैं तब भी आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा होंगे। मगर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लेबर लॉ को छोड़ दीजिए, उस पर भी करना है, मगर पूरा फोकस सिर्फ लेबर लॉ पे मत रखिए, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जनरल साइंस है, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन है, साथ में दोस्तों रीजनिंग है और मैथमेटिक्स है। मैथमेटिक्स कोई एसएससी लेवल वाली नहीं आएगी, नॉर्मल आएगी, और जो रीजनिंग है वो भी ठीक ठाक आएगी। कंप्यूटर के बारे में भी दोस्तों आपको थोड़े से लगभग 4 से 5 क्वेश्चन मिल सकते हैं। कंप्यूटर के लिए मैं जल्दी ही जो है मॉक टेस्ट स्टार्ट करवाऊंगा। और रही दोस्तों सोशल सिक्योरिटी की, तो यानी कि जो गवर्नमेंट के द्वारा स्कीमें दी जाती हैं जन धन योजना हो गई, इसके अलावा कोई इंश्योरेंस योजना है, तो इसमें ज़्यादातर वो चीज़ें कवर की जाएंगी। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा एक तरीके से आपको अपॉर्चुनिटी है। दोस्तों बाकी जितने भी आयोग हैं, चाहे यूपी का हो या फिर एसएससी हो, आप देखते होंगे उनमें कोई ना कोई या तो कोर्ट केस हो जाता है या फिर पेपर आउट हो जाता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो ही जाती है। मगर upsc एकमात्र ऐसा आयोग है दोस्तों, इसमें आपको किसी भी प्रकार की कोई शिकायत देखने को नहीं मिलती होगी। रिजल्ट भी इनका टाइम से आता है और सिलेक्शन जो प्रोसेस है इनका वो भी बिल्कुल फेयर है। तो अगर आप इस साल में मान लीजिए नौकरी लेना चाहते हैं तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अड़तालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी है और बढ़िया इसका जॉब प्रोफाइल भी है। ठीक है दोस्तों, तो बताइएगा आप कमेंट सेक्शन में क्या आपने इसके लिए आवेदन किया है, क्योंकि मुझे इंग्लिश के लिए भी मॉक टेस्ट करवाने ही हैं जो कि आपके हाई कोर्ट एआरओ के भी काम में आएंगे और EPFO के भी काम में आएंगे। ठीक है दोस्तों, तो जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।